जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। राजा भोज द्वारा रचित ये ग्रंथ समरांगण-सूत्रधार, उसका अध्ययन चल रहा है और उस क्रम में दसवां अध्याय और उसके 69 श्लोक ये देख चुके हैं। पूर्वनिवेश नामक इस अध्याय में Town planning का डिस्क्रिप्शन है और अब यहाँ बताते हैं कि जो नगर नियोजन किया, जो नगर बनवाया, उसमें नगर की शांति भी करना चाहिए, पूजन भी करना चाहिए। और भी कुछ रहस्य यहाँ अपने को आगामी 8-9 श्लोक में मिलेंगे। तो अभी अपन नगर Shantikarma जो है इसके लगभग 9 श्लोक हैं, उसको देखने का, समझने का प्रयास करते हैं। तो कहा वेदी निवेश में, यात्रा में, मंदिर के निर्माण में, मंत्र आदि कार्य में, नदी कर्म में, मित्रता में और श्रम में Shantikarma करना चाहिए, पूजन करना चाहिए। और इसके अतिरिक्त भी कहते हैं गृह शांति का एक अलग से भी अध्याय है, यहाँ नगर की शांति की चर्चा हो रही है। इसी प्रकार यज्ञ, नगर दिवेश और स्थापना में भी विद्वान द्वारा प्रयत्न से कुछ Shantikarma अवश्य करना चाहिए। Shantikarma सकारात्मक ऊर्जा से पूरे नगर को आवेशित करने की विधि है कि किस प्रकार से पूजन के द्वारा, यज्ञ के द्वारा, हवन के द्वारा, मंत्रों के द्वारा पूरे नगर के वातावरण को, पर्यावरण को सकारात्मक ऊर्जा से कैसे आवेशित किया जाए, जिससे लोग जो है वो पुष्टता को, समृद्धि को, निरोग को उसको प्राप्त करें। तो कहा है यदि यह कार्य ठीक प्रकार से न किया जाए तो निरंतर भय, अल्पायु, अस्वस्थता रहती है तथा राजा को मारने वाला होता है। यानी Shantikarma करना चाहिए इन शॉर्ट। उसके पश्चात कहते हैं उसके पश्चात कहते हैं कि ये कर्म किससे करवाना, कौन इस कार्य को संपन्न करेगा? तो कहते हैं कि जो शास्त्र का जानकार न हो, जिसने शास्त्र न पढ़े हो, शास्त्रों का अध्ययन न किया हो, वह कार्य निर्लक्षण होता है। अर्थात ऐसा व्यक्ति जब कार्य को करता है तो उसका फल प्राप्त नहीं होता। यह निंदित और फल रहित कहा है कि जब कभी भी हम कोई कार्य को करवाएं और यदि कार्य करने वाला व्यक्ति शास्त्र का जानकार नहीं है तो वो जो कर्म होता है वो निष्फल हो जाता है। किससे करवाना? तो कह रहे हैं शास्त्र का जानकार स्थपति, स्थपति यानी यहाँ वास्तुशास्त्री, ज्योतिष शास्त्र को जानने वाला ज्योतिषी और कर्मकांड का जानने वाला पुरोहित से सहायता लेकर नगर में शांतिक आदि कर्म करना चाहिए। देखो यहाँ तीन कार्य हो रहे हैं। ज्योतिष जो है, ज्योतिषी जो है वो मुहूर्त बताएगा, चाहे वो मास हो, तिथि हो, वार हो, नक्षत्र हो, योग हो, करण हो, है ना। फिर जिस व्यक्ति के लिए, राजा के लिए जैसे मान लो कार्य कर रहे हैं तो उनसे वो ताराबल इत्यादि सब ठीक करके वो शुभ मुहूर्त देगा। स्थपति जो है वो नगर में वंश का निर्धारण कराएगा, मर्म का निर्धारण करेगा, कहाँ पूजन करना है उसका निर्धारण करेगा, वो वो कैलकुलेशन स्थपति बताएगा। पूरा कार्य कैसे संपन्न होगा वो स्थपति बताएगा। फिर जो पुरोहित है, जो कर्मकांड करने वाला व्यक्ति है, वो उस कार्य को शास्त्रोक्त विधि से तरीके से संचालित करेगा, उस कार्य को करेगा। लिखा है पुरोहित जो है वो अग्निकर्म करे, ज्योतिषी मुहूर्त आदि स्थिर करे, स्थपति बलि दे। इस प्रकार से योजित कर कार्य करना चाहिए। अब देखो जो Town planning होती है तो उसमें चौराहे पर क्या करना, मर्म पर क्या करना इत्यादि का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जिस नगर पर मर्म में स्थित देवता सदा पूजित रहते हैं और नगर के चौराहे भी इसी प्रकार पूजित रहते हैं, उस नगर में शांति का राज्य होता है। पुराने जब अपन नगर देखते हैं, जहां हम बैठे हैं इंदौर नगर, इसको भी यदि देखेंगे तो यहाँ पर दो मुख्य मार्ग रहे हैं, मुख्य मार्ग, और वो मुख्य मार्ग चाहे उसको महात्मा गांधी मार्ग कह लो, चाहे उसको जवाहर मार्ग कह लो, इस प्रकार के मार्ग रहे हैं, अभी भी हैं। और उन मार्गों के बीच में जो स्क्वायर्स आते थे, चौराहे आते थे, वहाँ पर मंदिर बने हुए थे। उनसे ट्रैफिक जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट नहीं होता था, यातायात बिल्कुल भी बाधित नहीं होता था। अभी भी कुछ जगह मंदिर बने और उन मंदिरों को कहाँ स्थापित करा, देखो वो चौराहे पर स्थापित किया।
और क्या किया, मर्म पर स्थापित किया और उसको क्या किया, सकारात्मक ऊर्जा से आवेशित करते रहे। तो उससे क्या होता है, उस नगर में शांति का राज्य होता है। तो जब भी कभी Town planning करते हैं, जैसे आजकल वो बना देते हैं, वो रोटरी बनाते हैं, कहीं कोई प्रतिमा लगा देते हैं, तो इस प्रकार का जो अपने को देखने को सुनने को मिलता है, कोई महापुरुष की मूर्ति भी आजकल चौराहों पे स्थापित की जाती है। प्राचीन समय में जो परंपरा अपनी यहाँ रही है वो मंदिर बनाने की रही है, और ये मंदिर उस प्रकार के नहीं है, ये अलग प्रकार के हैं, चौराहे पर रहते हैं और कोई इसमें भीड़ भाड़ नहीं होती, कोई ट्रैफिक जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट नहीं होता है। फिर श्लोक क्रमांक 77 में कहते हैं, स्थापत्य चार प्रकार का होता है, आगे वर्णन सब आएगा। चिकित्सा विज्ञान आठ प्रकार का होता है, धनुर्वेद सात अंग का होता है और ज्योतिष शास्त्र ये ब्रह्मा के द्वारा कहे गए हैं। फिर अपना जो Shantikarma है उससे रिलेटेड ये लास्ट श्लोक आज का। सामान्य लक्षण, उत्पात और निमित्त से सभी नगर युक्त होते हैं। जो नगर विभाग के अनुसार बसाया जाता है उस नगर का ब्रह्मा विष्णु रुद्र कभी भी त्याग नहीं करते, अर्थात ये वहां रहते हैं। अर्थात सुख है, शांति है, समृद्धि है, पुष्टता है, ये उस नगर में सदैव प्राप्त होती रहती है। तो क्या करना, नगर के डिवीजन करना, अलग-अलग भाग में विभाजित करना और Town planning करना, उसके जो कर्म के अनुसार व्यक्ति है उसको उस दिशा में बसाना। तो आज की इकाई में, आज के पाठ में अपन ने नगर के Shantikarma विधि को देखा। आगामी पाठ में खेत है और Town planning है, उसको देखने का, समझने का प्रयास करेंगे। अभी इतना ही कह के वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।